नमस्कार दोस्तों, EduPedo इन्फो चैनल पर आपका स्वागत है। और अब मैं आपको जो है कि क्लास नाइन्थ की science सब्जेक्ट का जो है चैप्टर नंबर टू पढ़ा रहा हूँ और ये इसकी तीसरी वीडियो है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूँ दोस्तों, अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स विजिट नहीं करते हैं तो आप बहुत सारी चीज़ों को मिस करते हैं। तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे देखा करें, इस वीडियो के नीचे, ठीक है, ऐसे एरो बना होता है साइड में यहाँ पर, उसे आप ओपन करें तो आपको पता चलेगा कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। दो तीन महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, बता देता हूँ आपको। एक तो ऐप है NCERT, ठीक है, और CBSE app है जिसमें आपको पीडीएफ में नोट्स मिल जाएगी, क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे और जितने भी सिलेब मतलब और भी जो दूसरी चीज़ें स्टडी मटेरियल वो सब आपको इस ऐप में मिल जाएगा। तो इसे डाउनलोड कर लीजिएगा और प्ले स्टोर में जाके ज़रूर 5 स्टार रेटिंग दे प्लीज़, ताकि जो है कि ऐप हमारी आगे बढ़ सके, ठीक है। तो I hope कि आप ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखेंगे। और उसके साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बता रहा हूँ बहुत सारी वीडियोज़ के लिंक है, सारी वीडियोज़ के जो आप ढूंढते हैं उन सब के लिंक है, मैथ के, science के, एसएसटी के, सबके लिंक हैं, तो उसे विजिट कर लें आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को, ठीक है। तो चलिए फिर अब आगे शुरू करते हैं। तो आज हमें पढ़ना था क्या, आज हमें पढ़ना था क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। तो क्रोमेटोग्राफी किसे कहते हैं, तो देखिए मैंने आपको बताया था क्रोमेटोग्राफी क्या होती है। यहाँ पे हम चित्र से समझेंगे कि जो भी वाटर सोलूबल सब्सटेंस हैं, वाटर सोलूबल का मतलब क्या होता है कि जल में जो सब्सटेंस घुल जाते हैं, ठीक है ना, तो वो सब्सटेंस जल में घुल कर क्या देते हैं, अलग अलग कंपोनेंट बढ़ जाते हैं। यहाँ पे जैसे हमने डाई लिया है, स्याही का निशान देखिए एक ले लिया। ये जो पेपर होता है ना, इसे फिल्टर पेपर कहते हैं दोस्तों। ये फिल्टर पेपर होता है, कागज़ की पट्टी होती है और इस पर हम एक डॉट बना देते हैं किस चीज़ का, कलर का, इंक का, स्याही का, और ऐसे एक लाइन खींचते हैं ताकि पता रहे कि वहाँ से लाइन से कितनी दूरी है, ऊपर चढ़ा है कलर। जब हम इसको पानी में डुबा के रखते हैं, डुबाते कितना याद रखें, हम जो है मात्र इतना डुबाते हैं, यानी कि नीचे वाला भाग, ये वाला भाग हम बात वाटर में डिजोल्व कर देंगे ऐसे, ठीक है। देखिए यहाँ पे दिखाया गया, आधा डुबाया गया, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ कि जो कलर है यानी कि जो रंग है, किसी भी इंक में या डाई में कई प्रकार के मतलब रंग मिलाकर कोई डाई बनती है, तो वो जो डाई में जो कलर है वो क्या होगा कि अलग-अलग कलर के होंगे, तो अलग-अलग रंगों की अलग-अलग सॉल्युबिलिटी होती है, यानी कि जो घुलनशीलता है वो सबकी अलग-अलग होती है, ठीक है ना। तो होगा क्या कि जितनी भी चीज़ें हैं वो कोई कलर यहाँ तक चढ़ेगा ऐसे करके, कोई कलर जो है यहाँ तक जाएगा ऊपर तक, कोई कलर बिल्कुल ऊपर तक जाएगा। तो इस प्रकार से हम ये देख लेंगे कि कौन सा कलर ज़्यादा सोल्यूबल, और सब अलग-अलग हो जाएंगे, ठीक है ना। सबका कलर क्या होगा, सारे जो कागज़ पे सब अलग-अलग हो जाएंगे। इसी, इसी प्रोसेस को हम कहते हैं क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको इसकी भाषा पढ़ के सुना देता हूँ।
कि किसी मिश्रण में रंगीन यौगिकों रंजित कणों को पृथक कर सकते हैं। किसी सोखने वाले फिल्टर पेपर की सहायता से जब पानी या किसी और विलयन में विलयन के कण ऊपर की ओर, ठीक है ना, ऊपर की ओर गति करते हैं, ऊपर की ओर अलग अलग रंग के साथ जाते हैं तो क्रोमेटोग्राफी पेपर द्वारा दोनों पृथक हो जाते हैं, क्योंकि दोनों रंग अलग अलग गति से सोख लिए जाते हैं। यानी दोनों रंगों का जो सॉल्युबिलिटी है, जो घुलनशीलता है, वो अलग अलग है, इसलिए वो सोख लिए जाते हैं और अलग अलग हो जाते हैं, जिससे हमें आराम से पता चल जाता है कि इसके अंदर कौन कौन से कलर थे। तो ये तो था दोस्तों क्रोमेटोग्राफी। चलिए अब बात करते हैं इसके प्रयोग कहाँ कहाँ होते हैं। तो देखिए इसके जो मुख्य रूप से प्रयोग हैं, ठीक है, अनुप्रयोग, वो सबसे पहले रंग यानी कि डाई से रंग को पृथक करना, ठीक है ना, उसके बाद क्लोरोफिल से पिगमेंट के लिए पृथक करना, यानी जो पत्तियों में क्लोरोफिल होता है उसको भी हम इसी के द्वारा पृथक कर सकते हैं। और खून से ड्रग को पृथक करना, यानी जो हम ड्रग लेते हैं तो कैसे पता लगाते हैं ड्रगिस्ट, वो ऐसे ही पता लगाते हैं कि वो सैंपल ले लेते हैं ब्लड का और उससे क्रोमेटोग्राफी के द्वारा, ठीक है, अलग करके देखते हैं ड्रग को, और ड्रग अगर होता है तो अलग हो जाता है, तो पता चल जाता है कि इसने ड्रग लिया था। क्या आप सोच सकते हैं कि जब किसी खिलाड़ी को डोपिंग टेस्ट होता है तो खून का क्या करते हैं? ये जो मैंने बताया आपको वही होता है, ठीक है ना। उनका ब्लड लेते हैं और चेक करते हैं कि कहीं वो ड्रग तो नहीं लेता है, ड्रग मतलब कोई ऐसी दवा तो नहीं लेता है जिससे उसकी स्टेमिना, उसका स्टेमिना बढ़ता हो। तो आइए बात करेंगे आसवन विधि की। देखिए प्रिय छात्रों, आसवन विधि क्या होती है, डिस्टिलेशन प्रोसेस क्या होता है। ये जो प्रोसेस है, ये जो विधि है, वो डिपेंड करती है बॉइलिंग टेम्परेचर पे, यानी कि क्वथनांक पर। किस पे डिपेंड करेगी? क्वथनांक। अब क्वथनांक क्या होता है, तो मैंने आपको बताया था कि उबलने का जो तापमान होता है किसी भी सब्सटेंस का, उसको हम कहते हैं क्वथनांक। तो अगर दो पदार्थों का दो, और यहाँ एक बात और याद रखें कि ये होता है मिसिबल लिक्विड्स का। मिसिबल लिक्विड्स मतलब घुलनशील द्रवों का, दो द्रव जो घुलनशील हो, ठीक है। जैसे आपने पीछे पढ़ा था पानी और तेल का मिश्रण, तो पानी और तेल के मिश्रण में दोनों घुलते नहीं हैं। तो वैसे चीज़ों के लिए हम क्या करते हैं, पानी और तेल घुलते नहीं है तो फनल सेपरेशन यानी कि कीप पृथक्करण अपनाते हैं। लेकिन यहाँ पर दो द्रव आपस में घुल जाएंगे, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि आसवन फ्लास्क में यहाँ पे क्या लिया होगा, तो यहाँ पे जैसे एसीटोन हो गया और जल हो गया, तो ये आपस में घुल जाते हैं। यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि एसीटोन और अगर जल लेंगे तो वो पूरी तरह से घुल जाएगा इसके अंदर। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ, लिखित में बाद में बताऊँगा आपको। देखिए साफ साफ लिखा है कि दो घुलनशील द्रवों की आसवन विधि, यानी जो द्रव है, ठीक है, और घुलनशील है आपस में, जिसको हम अलग नहीं कर सकते फिजिकल प्रोसेस के द्वारा, तो हम क्या कर, फिजिकल सॉरी फिजिकल प्रोसेस ही है ये, हम क्या करते हैं पृथक्करण के द्वारा अलग नहीं कर पाते तो इस विधि का उपयोग करते हैं और इस विधि को हम कहते हैं आसवन विधि। इसमें क्या होता है, मुख्य रूप से इनके, इनका जो बॉइलिंग टेम्परेचर है उसमें अंतर होता है। मान लीजिए एक का 20 डिग्री है, ठीक है, एक का 30 डिग्री है, ठीक है, किसी और का 40 डिग्री है, तो जितने भी डिग्री हो अलग अलग का, अगर हम तीन चार भी मिला देंगे तो भी हम उसे अलग कर सकते हैं। बस फ़र्क इतना है, जब हम दो को अलग करेंगे तो कहलाएगा सिंपल यानी साधारण आसवन विधि, और जब दो से ज़्यादा को हम अलग करते हैं तो वैसे आसवन विधि को हम बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, यानी कि आ, उसका नाम होता है फ्रैक्शनल का मतलब समझिए कॉलम के द्वारा अलग प्रोसेस होता है, ठीक है। पेट्रोलियम में जैसे बहुत सारे पदार्थ होते हैं तो उसको हम अलग करते हैं, ठीक है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के द्वारा। और ये है आपका सिंपल साधारण डिस्टिलेशन, साधारण आसवन विधि। तो इसमें हमने एसीटोन और जल का मिश्रण ले लिया। जब हम इसको गर्म करेंगे तो क्या होगा, एसीटोन जल्दी से भाप बन के जो है उड़ जाएगा। और यहाँ पर ये जो हमने लगा रखी है कंडेंसेशन ट्यूब, इस ट्यूब में हम यहाँ से पानी डालते हैं ठंडा, और यहाँ से इस ठंडा पानी निकल जाता है, ठीक है। और वो क्या करता है, इस पूरे पार्ट को, ट्यूब के पूरे पार्ट को ठंडा करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ से ये जो नली से जो गुजरती है गैस, वो हो जाती है दोबारा से लिक्विड बन जाती है, द्रव बन जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ से तो गैस बन के उड़ी थी, लेकिन भाप बन के आई थी और यहाँ पर दोबारा से उसको ठंडा कर दिया गया, जिसकी वजह से वो पानी बन के लिक्विड बन गई और फिर उसको यहाँ पर इकट्ठा कर लिया गया। देखिए यहाँ पे दिखा रखा है एसीटोन, तो यहाँ पर हमने उसे इस प्रकार से इकट्ठा कर लिया और हमें प्योर एसीटोन मिल गया और इसके अंदर क्या बचा रह गया, सिर्फ जल। ओके, तो इस प्रकार से आपने देखा कि आसवन विधि का उपयोग कैसे करते हैं। तो यहाँ मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ कि क्या होता है, सिद्धांत क्या है इसका, कि दो संघटकों के बीच एक क्वथनांक दूसरे से कम होता है। जो मैंने अभी बताया कि एक का जो क्वथनांक होगा, उबलने का तापमान होगा, कम होगा। यह यह विधि दो या दो से अधिक घुलनशील द्रवों को अलग करने के लिए की जाती है। उदाहरण के लिए देखिए दिया गया है कि जब पानी और एसीटोन के मिश्रण को गर्म किया जाता है तो एसीटोन का क्वथनांक कम होता है, यह गर्म होकर वाष्पित रूप से ट्यूब में चला जाता है, जहां यह फिर द्रव बन जाता है। इस प्रकार एसीटोन बीकर में एकत्र हो जाता है, जबकि पानी फ्लास्क में रह जाता है, जैसा कि मैंने आपको समझाया, ठीक है। अब यहाँ पर नोट करने वाली बात है, जो मैंने बताया शायद ये वही बताएगा और ख़ास कुछ नहीं बताने वाला है, कि अगर दो संघटकों से ज़्यादा संघटक एक ही द्रव में उपस्थित होते हैं जिनका क्वथनांक भिन्न होता है, तब हम प्रभाजी, हाँ देखिए ये हिंदी में, मुझे हिंदी में नाम याद नहीं आ रहा था, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, प्रभाजी आसवन विधि कहते हैं उसे। पेट्रोल, पेट्रोलियम से पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, वैक्स, मोम, पैराफिन, ये सब निकालना, उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं पेट्रोल में, पेट्रोलियम में, ठीक है ना, कच्चे पेट्रोलियम बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उन सारी चीज़ों को हम निकालते हैं प्रभाजी आसवन विधि के द्वारा, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन प्रोसेस के थ्रू, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। और फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का ही प्रयोग करके हम अलग करते हैं किसको, वायु से, ठीक है ना, जो भी वायु वायु जो है गैसों का मिश्रण है, तो वायु से अगर हमें अलग करना है अलग अलग गैसों को, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं क्या, ये फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, प्रभाजी आसवन। जैसे दे रखा है, हवा से गैस प्राप्त कर सकते हैं, हवा को भी इस विधि द्वारा पृथक कर सकते हैं, ठीक है। अब कैसे करेंगे तो प्रोसेस यहाँ समझाया गया कि हमने सबसे पहले वायु ली और बहुत ही अधिक प्रेशर पे यानी दाब को बढ़ाकर वायु को संपीड़ित किया गया और फिर ठंडा किया गया, जिससे वायु किसमें बदल गई, द्रवीय वायु में, यानी कि लिक्विड में बदल गई। उसके बाद प्रभाजी आसवन कॉलम में वायु को धीरे धीरे गर्म करना होता है, ये ये प्रभाजी आसवन कॉलम है, ठीक है। और विभिन्न ऊंचाइयों पर गैसों का पृथक्करण, यानी कि जो गैस होती है वो अलग अलग ऊंचाई पर अलग अलग रूप से निकल जाती है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे समझाया गया है कि जो ज़्यादा, जिसका कम तापमान होगा वो यहाँ पे निकल जाएगी, जिसका और ज़्यादा होगा यहाँ पे, जिसका और ज़्यादा होगा यहाँ पे, जो बहुत ज़्यादा होगी तो यहाँ पे। ओके, तो आइए अब देखते हैं यहाँ पे कि क्या क्या उपयोग है इनके प्रभाजी आसवन विधि के। तो साधारण प्रभाजित स्तंभ एक नली होती है जो कि शीशे को गुटकों से भरी होती है। ये गुटके वाष्प को ठंडा व संघनित होने के लिए सतह प्रदान करते हैं, ठीक है। वो उसका मैं आपको डायग्राम दिखा देता हूँ नीचे, यहाँ पे देखिए, ठीक है। ये है फ्रैक्शनल, ये ये फ्रैक्शनल पार्ट है। बाकी सारा सेटअप आप देखेंगे, बाकी सारा सेटअप क्या है देखिए ज़रा, वो साधारण साधारण आसवन विधि के द्वारा जैसा ही है, लेकिन यहाँ पर हमने एक कॉलम लगा दिया जिसको हम बोलते हैं प्रभाजी कॉलम, यानी फ्रैक्शनल कॉलम, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा है प्रभाजी स्तंभ और फ्रैक्शनल कॉलम, तो ये चीज़ इसमें कंचे होते हैं, ठीक है ना। मैं आपको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर कंचे होते हैं देखिए, ताकि, और कंचे क्या करते हैं, सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं, जिससे क्या होता है, सरफेस एरिया बढ़ने से ये सारी गैसों को ठंडा कर देता है, ओके, और फिर गैसों को द्रवित रूप में यहाँ से निकाल लिया जाता है, ठीक है। तो और इसके उपयोग पढ़ लेते हैं कि और क्या-क्या उपयोग है। तो तेल को <clears throat> सॉरी, तो तेल को शुद्ध करने वाली मशीनों द्वारा क्रूड ऑयल अलग करने में और कार्बनिक रस को शुद्ध करने में, ऑक्सीजन, द्रव, नाइट्रोजन ऑर्गन को वायु से पृथक करने में प्रभाजी आसवन का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये तो थी जो आपकी जो है प्रभाजी आसवन की विधि। आइए बात करते हैं क्रिस्टलीकरण की। अब क्रिस्टलीकरण क्या है, तो बहुत ही सीधा और सरल इसका आ, आंसर है और बहुत ही सरल इसकी परिभाषा है। आप सब जानते हैं कि नमक कहाँ से मिलता है हमें, समुद्र से, ठीक है। और वो किस प्रोसेस के द्वारा मिलता है, तो वो मिलता है क्रिस्टलीकरण के रूप में, ठीक है। क्रिस्टलीकरण क्या होता है और वाष्पीकरण क्या होता है, ये समझना आपको बहुत ज़रूरी है। यहाँ मैं आपको वाष्पीकरण और क्रिस्टलीकरण में अंतर बताता हूँ, तभी आपको समझ में आ जाएगा। वाष्पीकरण में हम क्या करते हैं, कोई भी सब्सटेंस को गर्म करते हैं, किसी भी सब्सटेंस को, और गर्म करते हैं तो उसमें पानी जो होता है, जो जल होता है, ठीक है, वो भाप बन के उड़ जाता है, ठीक है ना। जल क्या बन जाता है, भाप, और भाप बन के उड़ जाता है। और ये सब किस पे होता है, ये सब होता है उसके क्वथनांक पे। याद रखिए किस पे होता है, क्वथनांक पे। यानी उड़ने उड़ने के टेम्परे सॉरी उबलने के टेम्परेचर से जब ज़्यादा होता है टेम्परेचर तो हम क्वथनांक वो भाप बन के उड़ने लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें उस द्रव को गर्म करना होता है। थोड़ा सॉरी सॉरी थोड़ा सा थोड़ी सी। तो आइए अब मैं आपको समझा दूं कि क्रिस्टलीकरण क्या होता है। दोस्तों क्रिस्टलीकरण बहुत ही सिंपल और साधारण सी एक विधि है, ठीक है। क्रिस्टलीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम किसी भी, जैसे मान लीजिए कोई कोई दो चीज़ों का मिश्रण है आपके पास, तो एक चीज़ को हम भाप बन के पानी को उड़ा देते हैं और दूसरी जो वस्तु है या दूसरा जो पदार्थ है वो हमें ठोस रूप में मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे किसी मिश्रण से अशुद्धियों को दूर करने के लिए पहले किसी उपयुक्त विलयन में घोलना और क्रिस्टलीकरण द्वारा एक संगठन को पृथक करना, यानी किसी अशुद्धि को अगर हमें निकालना हो तो हम क्रिस्टलीकरण विधि का प्रयोग करते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए देखिए बहुत ही अच्छा उदाहरण दिया गया यहाँ पे कि उदाहरण के लिए कॉपर सल्फेट का विलयन होता है, ठीक है। कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल को अशुद्ध पहले सल्फ्यूरिक अम्ल में घोला जाता है और फिर गर्म करके विलयन में पृथक किया जाता है। जो विलयन बना था उसे पूरी रात रख छोड़ दिया जाता है और उसके बाद केवल शुद्ध कॉपर के सल्फेट, ठीक है, सल्फेट जो कॉपर सल्फेट होता है, तो शुद्ध कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल बनते हैं, जबकि अशुद्धियाँ सल्फ्यूरिक अम्ल में ही रह जाती हैं। इस विलयन को फिल्टर पेपर की सहायता से छान लिया जाता है और शुद्ध क्रिस्टल प्राप्त कर लिए जाते हैं, यानी इसका जो है कि छोड़ देते हैं। और दोस्तों याद रखें <clears throat> सॉरी याद रखें कि क्रिस्टलीकरण और वाष्पीकरण में क्या अंतर है, ठीक है। क्रिस्टलीकरण और वाष्पीकरण में क्या अंतर है, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि क्वेश्चन आ जाता है हमेशा ही। अच्छा, यहाँ भी समझा रखा है, देखिए यहाँ पे भी चलिए समझ लेते हैं, अलग से समझाने की मुझे ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर कुछ ठोस विघटित हो जाते हैं, यानी कि क्रिस्टली वाष्पीकरण से क्रिस्टलीकरण क्यों अधिक बेहतर है, why the crystallization is better than evaporation, तो उसके कारण ये हैं, कुछ ठोस विघटित हो जाते हैं और गर्म करने पर चीनी के समान झुलस जाते हैं, ठीक है ना। तो छानने के पश्चात भी अशुद्ध विलेय पदार्थ को विलायक में घोलने पर विलयन में कुछ अशुद्धियाँ रह जाती हैं, तो वाष्पीकरण होने पर यह अशुद्धियाँ ठोस को संदूषित कर देती हैं। यानी आप इसे ऐसे समझिए कि जो वाष्पीकरण प्रोसेस है, ठीक है, उसमें गर्म करने पर क्या होता है, नुकसान हो जाते हैं, चीज़ें आपस में मिल जाती है, जिससे अशुद्धियाँ अलग नहीं हो पाती हैं, ठीक है। लेकिन क्रिस्टलीकरण में हम ऐसे उसको विलयन में घोलते हैं कि अशुद्धि घुल जाती है और जो शुद्ध पदार्थ होता है वो क्रिस्टल यानी ठोस के रूप में हमें प्राप्त हो जाता है, ठीक है ना। तो इसका उपयोग हम किस लिए करते हैं, समुद्री पानी से नमक को साफ करने हेतु और क्रिस्टल को पृथक करने, यानी कि कॉपर सल्फेट, फिटकरी, इन सारी चीज़ों को अशुद्धियों को अशुद्धियों से बाहर निकालने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, या इन सभी पदार्थों से अशुद्धियों को बाहर निकालने के लिए क्रिस्टलीकरण का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा।
तो चलिए बात करेंगे कि क्या-क्या होता है, मतलब घर पे जो हम जल, जो हमारे घर पे जल आता है उसको कैसे प्योर किया जाता है। आपको मैं साफ-साफ बता दूं कि जो भी जल शहरों में, गांव में तो चलिए ठीक है, गांव में तो हम नल लगा लेते हैं और हमें नल से पानी मिल जाता है, हम पी भी लेते हैं, ठीक है। लेकिन शहरों की आबो हवा इतनी ख़राब है कि आप नल का पानी पी ही नहीं सकते, क्योंकि उसमें बहुत बड़ी मात्रा में केमिकल होगा, बहुत बेकार सब, मतलब और भी दूसरे पॉल्यूटेंट्स होंगे, प्रदूषक होंगे, जिससे आप बीमार पड़ सकते हैं। तो फिर जलो, फिर हम पीने के लिए पानी कहाँ से लाते हैं? तो पीने के लिए पानी जो है शहरों में नदियों के, नदियों का या नालों का पानी ही फिल्टर किया जाता है, प्योर किया जाता है। जी हाँ, आपको साफ साफ बता दूं कि नदियों या फिर यूँ कहें कि नालों का पानी, जो नालों में पानी बहता है उसी को ट्रीट करके, फिल्टर करके, ठीक है। जैसे अगर हम दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली में पानी कहाँ से आता है पीने का? तो वो हम यमुना से, ठीक है, यानी कि जो कि नाली के समान है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदगी है, काला है उसका पानी, तो उसी पानी को फिल्टर करके पिलाया जाता है, ठीक है। तो वो प्रक्रिया होती कैसे है? तो सबसे पहले वो सारा की सारा पानी जो अशुद्ध जल होता है उसको इकट्ठा किया जाता है जल शोधन संयंत्र में, ठीक है, अशुद्ध पानी को। उसके बाद उसको पास किया जाता है अवसाद टैंक यानी सेडिमेंटेशन टैंक, जिसमें क्या होता है, जो उसमें ठोस पदार्थ होते हैं, जो उसमें कंकड़ पत्थर रेत, वो सब जो है वहाँ पर बैठ जाते हैं टैंक में, नीचे बॉटम में, बॉटम मतलब उसकी तली में, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उसको भेजा जाता है भारण टैंक में। अब भारण टैंक में क्या होता है, तो भारण टैंक में सभी अशुद्धियों को छान लिया जाता है, ठीक है, यानी भारण टैंक में भेजते हैं। जहाँ देखिए भारण टैंक का मतलब ये है कि ऊपर से पानी निकाल लेंगे और नीचे कचरा बचा रहेगा, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा कि सभी अशुद्धियों को छान लिया जाएगा फिल्टर फिल्ट्रेशन टैंक में, यानी कि जो अशुद्धियाँ छानने वाला जो टैंक है उसमें अशुद्धियों को छान लिया जाएगा। और ये अशुद्धियाँ बहुत ही बारीक होती हैं। मैं आपको बता दूं जो भारत टैंक है, लोडिंग टैंक होता है, सॉरी फिल्ट्रेशन टैंक जो होता है वो बहुत ही कई लेयर के साथ बना होता है। उसमें छोड़े पहले थोड़े बड़े बड़े कंकड़ की लेयर होती है, फिर उससे नीचे और बारीक कंकड़ों की लेयर होती है, फिर उससे नीचे रेत की लेयर होती है, फिर उससे भी नीचे बिल्कुल बारीक कणों की लेयर होती है। इस प्रकार से पानी बिल्कुल प्योर हो जाता है, लेकिन केमिकली रूप से उसको ट्रीट करना होता है, यानी कि उसको जो उसमें बैक्टीरिया वायरस हैं वो नहीं मरे होते हैं, जो उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो नहीं मरे होते हैं, बस जो सॉलिड सब्सटेंस होता है उसमें वेस्ट मटेरियल वो अलग हो जाता है। तो हमें उस केमिकल से सारे बैक्टीरिया वायरस भी मारने हैं, तो उसको मारने के लिए हम क्या करते हैं, पानी में क्लोरीन मिलाई जाती है, जिसे हम बोलते हैं क्लोरिनी क्लोरीनीकरण, ठीक है, क्लोरिनेशन होता है, ठीक है। क्लोरिनेशन से क्या होता है, जितने उसमें माइक्रोबैक्टीरिया होते हैं वो सब डेड हो जाते हैं, मर जाते हैं, और जो पानी है प्योर है, और उसके साथ ही उसकी जो बदबू होती है वो भी चली जाती है, स्मेल नहीं आती वाटर में। और फिर वही पानी, ठीक है, टैंकों के द्वारा या टैंकरों के द्वारा भेज दिया जाता है शहर के अलग अलग हिस्सों में, ठीक है, पाइपलाइन के द्वारा।
और फिर वहाँ से घरों में इस्तेमाल हो जाता है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। फिर भी आपको ये चैप्टर कैसा लगा ज़रूर अपनी प्रतिक्रिया दें, ठीक है। बाकी का जो है हम पढ़ेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत। और अगर आपको ये नोट्स चाहिए, पीडीएफ वाली नोट्स चाहिए आपको ये, तो प्लीज़ आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखें नीचे, वहाँ पर इन सारी चीज़ों के बारे में विस्तार से बताया गया है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।